सलावम वालेकुम वीवर, मैं शबीर अलकावी कोर्फार्म से ये वीडियो मैं नेचर राने मुर्विस शेकती के लिए शूर कर रहा हूँ आज का टॉपिक है थनेला रोग, मैस्टेटिस, इसमें हम दोग इस वीडियो निवेदन है आप सभी लोगों से की चैनल के डिस्क्लेमर पॉइंट को वीडियो शुरू होने से पहले एक बर ध्यान से जरूर पड़े आज का टॉपिक है थनेला रोग, मैस्टेटिस, इसमें हम दोग इस वीडियो पे हम दो तीन चीज़ डिसक्स करेंगे, पहले ये कैसे होता है, दूसरा इससे बचा कैसे जाए, और तीसरा इसका ट्वीट्मेंट, और आप कैसे समझेंगे कि थनेला रोग हो चुका है तो पहले स्टार्ट करते है हम लोग कि ये क्यूं होता है, ये होने का कारण ये है कि हम दूद केर ने करते हैं, method में मटी में नहीं बैठता है, जमीन में भाटता है, थन्डे से ठन में, लगने से यहाता है, दूसरा कारण इसको कुछ भी जखम व Зखम वगर, वो आम दोग दोनों थन भी खराब हो सकता है, एक थन भी हो सकता है, इसके इलाज घवडाएने पाच दिन में इंशाला दला ठीक हो जाता है अगर आप इसका ट्रीटमेंट सही से करते हैं और आप सही वक्त में अगर आप समझ गए हैं, तो इसमें होता क्या है, कि थन बहुत कड़ा हो जा जानवर बच्चा है, छोटा है, दूद पिला रहे हैं, तो आप क्या ट्रीटमेंट करेंगे, यह वाला जो मैस्टी लिप है, यह क्रीम उसके थन में लगाना है, कैसे लेकिन कब मैं बताता हूं, आपको दो-तीन बार दिन भर में उसके थन को गरम पानी से, कभी ठंडा पा मैं आपको दिखा दूँगा, या फिर उसका नाम में, आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगा, तो वो आपको चड़ाना है, चड़ाने के बाद यह क्रीम आपको लगा कर छोड़ देना है, यह क्रीम आप लगाएंगे, इससे क्या होगा, कि उसका जो थ धूर्वे दोनों तो दोनों काम सेमें भी आप ले लें वाप केट उसमें तो आपका लिखा वारता है तेन ग्राम वगरा खिलाने हैं लेकिन हाफ पैकट टूंटी-फाइव ग्राम या फिटी ग्राम जैसा कंडिशन है उसको आधा हदा पैकट आप दो टैम में पिलाएं पा वो खतम हो जाएगा अब आजए उसके लिए और जो ट्यूब जो आप चला रहे हैं उससे क्या होगा कि जितने भी उपर में जखम मवाद है उसको चड़ाने के बाद क्या करेंगे हाँ से सहला कि आप उसको वो क्रीम को उपर चड़ा देंगे ताकि जब दूसरे बार आप उसको मसाज करेंगे ना या गरम पानी से सेखेंगे जब उसको मवाद निकालने जाएंगे तो सारा उपर के जितना मवाद है ब्लॉक हो जाएगा उसमें गिल्टी गिल्टी हो जाएगा और वो थन खराब हो जाएगा तो आज की वीडियो में इतने ही है थैंक यू वेरी मच डिस्क्लेमर पॉइंट को किरिपिया करके दिहान से जरूर पढ़े